Hello everyone, welcome to the channel Gyapanacademy. चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग समझ लेते हैं फिजिक्स का अगला टॉपिक जिसका नाम है फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम। इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग पढ़ चुके हैं फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम। अब बात आती है दाएं हाथ की, यानी कि राइट हैंड की, राइट हैंड से गोली मारने वाली बात। ठीक है, ये नियम जो भी पढ़ता है ना उसको ज़िंदगी भर याद रहता है, बहुत ज़्यादा फेमस है, इसीलिए आप लोग भी इसको याद रखिएगा। इस नियम को पढ़ने से पहले आप लोगों को एक और टॉपिक समझनी पड़ेगी जिसका नाम है विद्युत चुंबकीय प्रेरण, यानी कि Electromagneticinduction. इस टॉपिक को समझ जाएंगे ना तो आप लोगों को फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम समझना बाएं हाथ का खेल हो जाएगा, मतलब बहुत आसान हो जाएगा। और उसके साथ साथ आप लोगों को ये भी मालूम चल जाएगा कि फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम आया क्यों, मतलब उसको क्यों बनाया गया और उसका यूज़ कहाँ कहाँ होता है। ठीक है, तो चलिए ज़रा इसको समझते हैं, विद्युत चुंबकीय प्रेरण यानी कि Electromagneticinduction किसे कहते हैं। देखिए, हमारे वैज्ञानिकों को तो ये तो बात मालूम चल गया था और इनफैक्ट उन्होंने खोज भी कर दी थी क्या चीज़ का, कि विद्युत धारा से चुंबक को बनाया जा सकता है। और अभी हम पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं परिनालिका और विद्युत चुंबक, उसमें क्या हो रहा था, विद्युत धारा प्रवाहित कर रहे थे तो लोहा क्या हो जा रहा था, चुंबक में चेंज हो जा रहा था, मतलब विद्युत धारा से चुंबक को बनाया जा सकता है। ये वैज्ञानिकों को मालूम था, उन्होंने खोज भी कर दी थी। लेकिन वैज्ञानिकों ने सोचा कि जब विद्युत धारा से चुंबक को बनाया जा सकता है तो चुंबक से विद्युत धारा को क्यों नहीं बनाया जा सकता है कि नहीं। और ये बात सभी वैज्ञानिकों के दिमाग में खटकी और सभी वैज्ञानिक इस बात को लेकर एक्सपेरिमेंट करना शुरू कर दिए। किस बात को लेकर, कि किसी भी तरह चुंबक से विद्युत धारा को उत्पन्न करना है, किसी भी तरह चुंबक से विद्युत धारा को बना देना है। और इसी में एक हमारे वैज्ञानिक है माइकल फैराडे, वो 1831 ईस्वी में ये बात उन्होंने प्रूफ कर दी, मतलब इनका एक्सपेरिमेंट प्रयोग क्या हो गया, सफल हुआ, सक्षम हुए इस बात को बताने में कि चुंबक से विद्युत धारा को उत्पन्न किया जा सकता है, बनाया जा सकता है। अब हम लोग इनके एक्सपेरिमेंट को यानी कि इनके प्रयोग को समझेंगे और उसके साथ साथ ये भी जान लेंगे कि कैसे चुंबक से विद्युत धारा उत्पन्न होता है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं माइकल फैराडे का प्रयोग कि वो कैसे एक्सपेरिमेंट किए थे। तो सबसे पहले माइकल फैराडे ने एक कुंडली ली थी। कुंडली तो आप लोग समझते होंगे, जिसमें तारों को कुंडलित किया जाता है, जैसा कि मैं बोर्ड पर बनाई हूँ, देखिए इसी तरह कुंडलित किया जाता है तार को। और इस कुंडलित तारों को लाकर माइकल फैराडे ने एक गैल्वेनोमीटर से जोड़ दिया था। इसमें कोई भी बैटरी सैटरी कुछ भी नहीं लगाई थी, सिर्फ गैल्वेनोमीटर को क्या किया था, जोड़ दिया था। अब बात आती है कि ये गैल्वेनोमीटर क्या है। तो जो गैल्वेनोमीटर है वो एक तरीके का यंत्र है जो कि विद्युत धारा को मापता है। अब आप लोग पूछेंगे कि मैम आप तो बताई थी विद्युत धारा को मापने वाला यंत्र एमीटर होता है, तो ये फिर ये गैल्वेनोमीटर कहाँ से आ गया।
तो देखिए, विद्युत धारा को गैल्वेनोमीटर भी मापता है और एमीटर भी मापता है। फ़र्क सिर्फ इतना होता है कि जो एमीटर होता है वो धारा के बहुत ही ज़्यादा मान को मापता है, मतलब किसी कुंडली में धारा ज़्यादा प्रवाहित हो रही है, धारा का मान ज़्यादा है तो उसको एमीटर माप लेता है। लेकिन जो गैल्वेनोमीटर होता है ना, अगर किसी कुंडली से थोड़ा सा भी धारा प्रवाहित हो रही है, क्षणिक भी धारा प्रवाहित हो रही है ना, तो गैल्वेनोमीटर माप लेता है। और उसके साथ साथ ये भी ये बताता है कि धारा की दिशा क्या है। अगर धारा इधर से इधर प्रवाहित हुई है तो ये गैल्वेनोमीटर का जो सुई होता है इस तरह खड़ा रहता है, और इधर से इधर धारा प्रवाहित हुई है तो इधर घूम जाता है। अगर धारा उल्टा प्रवाहित हुई है तो इसका जो सुई होता है इधर घूम जाता है। और इसीलिए जो माइकल फैराडे हैं वो गैल्वेनोमीटर को लिए थे, ताकि अगर इस कुंडली में थोड़ा सा भी धारा, क्षणिक भी धारा प्रवाहित होना तो ये गैल्वेनोमीटर माप ले और उसकी दिशा को भी बता दे। ठीक है, अब देखिए माइकल फैराडे ने एक चुंबक लिया। इस चुंबक को आप लोग देखे ही होंगे और जानते भी होंगे, ये कौन सा चुंबक है, छड़ चुंबक। इस चुंबक को लिया और इस कुंडली से थोड़े दूर पर इस चुंबक को रख दिया। कोई भी रहता तो वो भी यही कहता। अगर मान लीजिए माइकल फैराडे का एम क्या था, लक्ष्य क्या था, किसी तरह चुंबक से विद्युत धारा को उत्पन्न करना, तो सिंपली एक कुंडली रखे थे और उसके पास चुंबक को ले जाकर रख दिए। वो इंतज़ार किए कि अब इस कुंडली में विद्युत धारा प्रवाहित होगी, अब होगी, अब होगी, अब होगी, लेकिन कोई भी विद्युत धारा प्रवाहित नहीं हुई। आई बराबर यानी कि विद्युत धारा बराबर ज़ीरो था, कोई भी विद्युत धारा इस कुंडली में प्रवाहित नहीं हुई, गैल्वेनोमीटर का सुई विक्षेप नहीं किया, नहीं हिला। लेकिन दूसरे कंडीशन में माइकल फैराडे ने क्या किया, अब ये जो चुंबक था उसको धीरे धीरे इस कुंडली पर ले, कुंडली के पास लेकर जाना स्टार्ट किए। और जैसे ही हमारे माइकल फैराडे इस चुंबक को धीरे धीरे कुंडली के पास लेकर जाना स्टार्ट किए, इस चुंबक के गैल्वेनोमीटर में विक्षेप हुआ और इसका जो सुई इस तरह खड़ी थी अब वो इधर से इधर विक्षेप विक्षेपित हो गई। इसका मतलब इस कुंडली में विद्युत धारा देखने को मिला, विद्युत धारा प्रेरित हुई। यहाँ पर आई जो था वो ज़ीरो के बराबर नहीं था, ठीक है, विद्युत धारा ज़ीरो के बराबर नहीं है। फिर उन्होंने देखा बहुत अच्छा। अब तीसरे कंडीशन में वो क्या किए कि चुंबक को धीरे धीरे लेकर जा रहे थे, अब तीसरे कंडीशन में वो ले जाकर पास में रख दिए इस कुंडली के। जैसे ही उन्होंने रख दिया उस चुंबक को, फिर से ये जो कुंडली का गैल्वेनोमीटर का सुई था वो विक्षेपित होना बंद हो गई, मतलब हिलना डुलना रुक गया उस सुई का और वो फिर से खड़ी शांत हो गई। इसका मतलब इस कुंडली में फिर से विद्युत धारा क्या हो गया, ज़ीरो के बराबर हो गया, कोई भी विद्युत धारा प्रवाहित नहीं हुई। क्यों नहीं हुई? क्योंकि माइकल फैराडे ने चुंबक को ले जाकर रख दिया था। फिर तीसरे कंडीशन, सॉरी अगले कंडीशन, चौथे कंडीशन में उन्होंने क्या किया, चुंबक को अब धीरे धीरे दूर लेकर जाना स्टार्ट किए और जैसे ही वो चुंबक को धीरे धीरे दूर लेकर जाना स्टार्ट किए, फिर से इस कुंडली के गैल्वेनोमीटर में विक्षेप हुआ और वो जो विक्षेप हुआ था वो अब इस दिशा में हुआ था, मतलब सुई इस दिशा में विक्षेपित हुई थी। तो माइकल फैराडे ने कहा बहुत अच्छा, मतलब इस चुंबक को अब उल्टा दिशा में गति करवा रहे हैं तो इसका सुई भी क्या हो गई, उल्टी दिशा में विक्षेपित हो गई। आप जो कुछ भी हो रहा है ना उसको सिर्फ ऑब्जर्व कीजिए, देखिए क्या हो रहा है, फिर बाद में आप लोग सोचिएगा क्यों हुआ। हम लोग समझेंगे पहले क्या क्या हो रहा है एक्सपेरिमेंट में, फिर लास्ट में जो निष्कर्ष निकलेगा उसके हिसाब से हम लोग देखेंगे और समझेंगे कि ऐसा क्यों हुआ और उसके पीछे का कारण क्या है। अभी सिर्फ आप लोग ऑब्जर्व कीजिए क्या क्या हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर वो दूर ले जैसे जैसे जा रहे थे सुई विक्षेपित हो गया, यानी कि यहाँ पर आई बराबर ज़ीरो नहीं था, यहाँ पर इस कुंडली में विद्युत धारा देखने को मिला, मतलब विद्युत धारा प्रेरित हुआ, ठीक है। फिर उन्होंने चुंबक को ले जाकर दूर रख दिया, तो दूर रखने पर फिर से आई बराबर ज़ीरो हो गया। फिर जैसे पास लेकर गए, फिर धीरे धीरे पास लेकर जाना स्टार्ट किए, उसमें विद्युत धारा देखने को मिली। फिर जैसे पास ले जाकर रख दिए, फिर से वही कंडीशन, कोई विद्युत धारा प्रवाहित नहीं हुआ। फिर उन्होंने पांचवी स्थिति में क्या किया कि अब सभी चुंबक को शांत रख दिए, मतलब चुंबक को नहीं आगे पीछे कर रहे थे, अब वो कुंडली को आगे पीछे करना स्टार्ट किए। कुंडली को अब धीरे धीरे क्या किए, दूर लेकर जाना स्टार्ट किए। जब कुंडली को धीरे धीरे दूर लेकर जाना स्टार्ट किए तो इस कुंडली के गैल्वेनोमीटर में फिर से विक्षेप हुआ और इधर से इधर विक्षेप हुआ, मतलब इसमें फिर से विद्युत धारा देखने को मिला, मतलब धारा जीरो के बराबर नहीं था, ठीक है। फिर वो कुंडली को दूर ले जाकर रख दिए। जब दूर ले जाकर रख दिए तो ये जो विक्षेपित सुई थी अब विक्षेपित नहीं हो रही थी, अब एकदम खड़ा हो गई, मतलब इसमें कोई भी विद्युत धारा देखने को नहीं मिला, ठीक है। फिर वो सातवें कंडीशन में अगले स्थिति में क्या किए, फिर से उस कुंडली को धीरे धीरे पास लाना स्टार्ट किए। जैसे ही वो धीरे धीरे पास लाना स्टार्ट किए, इस कुंडली में फिर से विक्षेप देखने को मिला, अब उल्टी दिशा में विक्षेप देखने को मिला, क्योंकि वो उल्टी दिशा में गति करा रहे थे। फिर से विक्षेप देखने के लिए देखने के लिए मिला, यानी कि यहाँ पर आई बराबर ज़ीरो नहीं है, यहाँ पर इस कुंडली में विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, ठीक है। और कुंडली को उन्होंने लाकर फिर से रख दिया इस चुंबक के पास, तो फिर से इस कुंडली में आई बराबर क्या हो गया, ज़ीरो, यानी कि विद्युत धारा प्रवाहित नहीं हुई, ये फिर से सुई खड़ा हो गया। तो ये था माइकल फैराडे का प्रयोग, यानी कि एक्सपेरिमेंट। इससे क्या ऑब्जर्वेशन मिला, आप लोगों को क्या निष्कर्ष निकला बताइए। इन सभी स्थितियों में क्या, इन सभी घटनाओं में क्या चीज़ देखने को मिल रही है? सबसे पहली चीज़ ये देखने को मिल रही है कि जब जब आप लोगों का चुंबक गति कर रहा है, जब जब वो चुंबक को आगे पीछे कर रहे हैं, तब तब उस कुंडली में विद्युत धारा देखने को मिल रही है, मतलब तब तब उस कुंडली में विद्युत धारा प्रेरित हो रही है।
और जब वो चुंबक को रोक दे रहे हैं, मतलब रख दे रहे हैं, तब उसमें कोई भी विद्युत धारा प्रवाहित नहीं हो रही है। ये पहली बात, ये पहला निष्कर्ष निकला। दूसरा निष्कर्ष ये निकला कि जब जब वो कुंडली को गति करा रहे हैं, जब जब वो कुंडली को आगे पीछे कर रहे हैं, तब तक कुंडली में विद्युत धारा देखने को मिल रही है। और जब वो कुंडली को रोक दे रहे हैं, गति कराना बंद कर दे रहे हैं, तो उस कुंडली में विद्युत धारा शून्य हो जा रहा है, मतलब कोई भी विद्युत धारा देखने को नहीं मिल रहा है। तो ये हो गया निष्कर्ष। अब हम लोग समझते हैं कि ऐसा क्यों हुआ। हम लोग समझ लिए क्या हुआ, अब इसके पीछे का कारण समझते हैं कि ऐसा क्यों हुआ। देखिए, आप लोग तो जानते हैं कि कोई भी चुंबक के चारों तरफ क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं होती हैं, ऐसे मालूम है ना। तो ये जो चुंबक ले जाकर रखे थे माइकल फेराडे इस कुंडली से थोड़ी दूर पर, इसके चारों तरफ भी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं होंगी, ऐसे है कि नहीं, ऐसे निकलती होंगी, ऐसे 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 ऐसे। और इस चुंबक की थोड़ी सी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं इस कुंडली से भी होकर गुजर रही होंगी। मान लीजिए गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या दो है, ठीक है। तो यहाँ पर माइकल फेराडे ने क्या किया था, जरा ध्यान से सुनिए। ले जाकर रख दिया था, उन्होंने इंतजार किया कुछ सेकंड। पहले चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या दो थी, मतलब गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या इस कुंडली से दो थी। थोड़ा देर इंतजार किए, थोड़ा देर के बाद भी दो ही थी, फिर थोड़ा इंतजार किए और फिर भी दो थी, फिर भी दो थी। मतलब इसमें चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या नहीं चेंज हो रही है। जो ये चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं इस कुंडली से होकर गुजर रही हैं, कोई परिवर्तन नहीं आ रहा है। लेकिन दूसरे कंडीशन में ये जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं निकल रही थी, ठीक है, इस चुंबक को वो धीरे धीरे पास में लेकर जा रहे थे, तो चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में लगातार क्या हो रहा था, परिवर्तन हो रहा था। मतलब जैसे जैसे वो पास लेकर जा रहे थे, मान लीजिए पहले दो थी, पास लेकर गए तीन हो गई, और पास लेकर गए चार हो गई, और पास लेकर गए पाँच हो गई, मतलब इस तरह कर कर क्या हो रहा था, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में परिवर्तन हो रहा था। और पहले कंडीशन में कोई भी परिवर्तन नहीं हो रहा था, ठीक है। और इसीलिए अगर पहले कंडीशन में माइकल फैराडे चुपचाप अगर ज़िंदगी भर बैठे रहते ये इंतज़ार में कि इस कुंडली से विद्युत धारा प्रवाहित हो, तो कभी नहीं प्रवाहित होता। क्यों? क्योंकि इसमें चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं जो गुजर रही है उसकी संख्या में परिवर्तन नहीं हो रहा है। पहले भी दो थी, बाद में भी दो है, उसके बाद में भी दो, उसके बाद में भी दो, और ज़िंदगी भर बैठे रहते तब भी, भी ये दो ही रहते, दो ही रहता चुंबकीय क्षेत्र रेखा, क्योंकि वो चुं-, इस चुंबक को क्या कर रहे थे, आगे नहीं या फिर पीछे नहीं करते, मतलब गति नहीं करा रहे थे। लेकिन दूसरे कंडीशन में वो धीरे धीरे पास लाना स्टार्ट किए और पास लाने से लगातार चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में क्या हो गया, परिवर्तन होने लगा। दो से तीन हुई, तीन से चार हुई, चार से पाँच, पाँच से छः, छः से सात, इस तरह कर कर लगातार परिवर्तन।
चेंजिंग आने की वजह से चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में इस कुंडली में एक धारा प्रेरित हुई, जिसको हम लोग बोलते हैं प्रेरित धारा। याद रखना है, जो धा इस चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में परिवर्तन होने की वजह से जो धारा प्रेरित हुआ उसको क्या बोलते हैं, प्रेरित धारा। मतलब इस कुंडली में कौन सी धारा है, तो प्रेरित धारा है। और यही चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में लगातार परिवर्तन की वजह से किसी कुंडली में धारा प्रेरित होती है, उसको क्या बोलते हैं, प्रेरित धारा। और उस पूरी घटना को क्या बोलते हैं, विद्युत चुंबकीय प्रेरण। यानी कि चुंबक के गति के वजह से विद्युत का क्या हो गया, प्रेरण हो गया। चुंबक के गति के वजह से इस कुंडली में चुंबक प्रेरित हो, सॉरी विद्युत धारा प्रेरित हो गया, जिसको क्या बोल दिए हम लोग, विद्युत चुंबकीय प्रेरण। और इस कुंडली में जो धारा प्रवाहित हुई उसको बोल दिए हम लोग प्रेरित धारा। ठीक है, इसके हिसाब से आप लोग तीसरे कंडीशन को समझ गए होंगे, क्योंकि ये तीसरे कंडीशन में ले जाकर रख दिए थे, इससे मान लीजिए पास में ले जाकर रख दिए तो इससे गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या मान लीजिए पाँच पर आकर रुक गई, ले जाकर रख दिए मतलब उसमें गति नहीं करा रहे हैं, तो अगले सेकंड भी पाँच रहेंगी, अगले सेकंड भी पाँच, अगले सेकंड भी पाँच, मतलब चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में कोई परिवर्तन नहीं होगा क्योंकि चुंबक रुका हुआ रहेगा, रखा हुआ रहेगा, तो चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में कोई परिवर्तन नहीं होगा, तो इसीलिए इसमें कोई भी विद्युत धारा देखने को नहीं मिलेगी। फिर अगले स्थिति में क्यों विद्युत धारा देखने को मिला, क्योंकि वो धीरे धीरे चुंबक को क्या कर रहे थे, पीछे लेकर जा रहे थे। तो मान लीजिए यहाँ पर पाँच रखा था तो पाँच था, पाँच चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या कितना था, गुजरने वाली इस कुंडली में पाँच था। अब वो धीरे धीरे क्या करने, पीछे लेकर जाना स्टार्ट किए तो चार हो गई, फिर और पीछे लेकर गए तीन, और पीछे लेकर गए दो, और पीछे लेकर गए एक, मतलब लगातार परिवर्तन हो रहा है लेकिन उल्टा परिवर्तन हो रहा था। और उल्टा इस चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में परिवर्तन होने की वजह से इस कुंडली में उल्टा धारा भी प्रवाहित हुई। ठीक है, तो यहाँ पर दिशा भी चेंज हो गया, क्योंकि यहाँ पर सीधा जा रहा था एक दो तीन चार पाँच चार, इस पाँच छः इस तरह प्रवाहित मतलब चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में परिवर्तन हो रहा था, तो इसमें सीधा धारा देखने को मिला। ठीक है, और इसमें क्या हो रहा है, उल्टा चेंजिंग हो रहा है, पाँच चार तीन दो एक इस तरह, तो इसमें भी परिवर्तन हो रहा है लेकिन उल्टा परिवर्तन हो रहा है, और इसीलिए इसमें धारा की जो दिशा है वो भी क्या हो गई, उल्टी हो गई। फिर इस कंडीशन में क्या हुआ, जैसे जैसे वो कुंडली को दूर लेकर जा रहे थे तो भी क्या हो रहा था, इसमें चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या क्या होगी, लगातार चेंजिंग होगी, क्योंकि पहले मान लीजिए चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या ज़्यादा थी और दूर लेकर गए और कम हो गई, और दूर लेकर गए और कम कम, मतलब लगातार चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में परिवर्तन हो रहा था, और इसी वजह से इस कुंडली में धारा प्रेरित हो गई, जिसको क्या बोल दिए, प्रेरित धारा, और इस पूरी घटना को विद्युत चुंबकीय प्रेरण। बिल्कुल उसी तरह ये छः छठे कंडीशन में क्या हुआ, वो ले जाकर दूर पर रख दिए कुंडली को, तो रख रख देने के बाद इन दोनों में कोई भी गति नहीं हो रही थी, मतलब चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में कोई भी परिवर्तन नहीं हो रहा था, जिसमें इसमें धारा नहीं दिखाई दिया।
आई बराबर क्या हो गया, जीरो हो गया। उसी तरह सातवां कंडीशन है, धीरे धीरे पास ला रहे थे, लगातार परिवर्तन हो रहा था चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में, धारा देखने को मिल गया। फिर वो पास में ले जाकर रख दिए, कोई परिवर्तन, कोई चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में परिवर्तन नहीं हो रहा था, क्या हुआ, धारा बराबर जीरो हो गया। ठीक है, तो ये होता है चुंबक विद्युत चुंबकीय प्रेरण। मतलब इसका डिफिनेशन कैसे बनेगा, जब किसी चुंबक और कुंडली के बीच सापेक्ष गति कराई जाती है। सापेक्ष गति का मतलब आप लोग समझ लीजिए, मतलब वो एक दूसरे के लिए गति करते हैं, या तो चुंबक गति करे या फिर कुंडली गति करे, उसी को बोला जाता है सापेक्ष गति, मतलब एक दूसरे के लिए वो गति करते रहना चाहिए। तो जब किसी चुंबक और कुंडली के बीच सापेक्ष गति कराई जाती है तो उस कुंडली में एक धारा प्रेरित होती है जिसको बोलते हैं प्रेरित धारा, और इस पूरी घटना को बोलते हैं विद्युत चुंबकीय प्रेरण। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ तक आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आ गया है ना, तो फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आएगा, यूं चुटकियों में आप लोगों को समझ में आ जाएगा, बहुत सिंपल है। ठीक है, तो पहले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट, फिर मैं आप लोगों को फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम को समझाती हूँ। अब चलिए जरा आगे समझिए। मैं यहाँ पर दो चुंबक ले ली हूँ, एक चुंबक का ये एन वाला सिरा है, दूसरे चुंबक का ये एस वाला सिरा है। इसमें चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं किधर से किधर होकर गुजरेंगी, मतलब चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा किधर से किधर होगी, तो नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ, और जितनी भी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं होंगी सभी नॉर्थ से साउथ की तरफ जाएंगी। ठीक है, यानी कि सभी चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ रहेगा। और सुनिए बात को जरा ध्यान से, ये दोनों चुंबक के बीच चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं। इन्हीं चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में अगर मैं एक तांबे का तार रख दूं तो क्या होगा, इस तांबे के तार से चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं होकर गुजरेंगी, तो बिल्कुल गुजरेंगी। अब इस तांबे के तार को मैं बहुत तेज़ी से पकड़कर बाहर की तरफ खींचूं, फिर छोड़ दूं, फिर बाहर की तरफ खींचूं, फिर छोड़ दूं, फिर बाहर की तरफ खींचूं, फिर छोड़ दूं, यानी कि मैं गति बाहर की तरफ कराऊं तो क्या इस तार से गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं में परिवर्तन आएगा? तो हाँ आएगा, क्योंकि जब मैं इसको बाहर की तरफ खींचूंगी तो चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या घटेगी या फिर बढ़ेगी, जिसकी वजह से इसमें क्या होगा, परिवर्तन आएगा। तो क्या इस तार में विद्युत धारा प्रेरित होगी, इसमें विद्युत धारा प्रवाहित होगी? तो हाँ बिल्कुल होगी। तो इस धारा की दिशा क्या होगी, इस तार में जो धारा प्रेरित हुआ है, प्रवाहित हुआ है, उसकी दिशा क्या होगी, नीचे से ऊपर प्रवाहित होगा या फिर ऊपर से नीचे? धारा का दिशा को मालूम करने के लिए फ्लेमिंग ने दक्षिण हस्त का नियम दिया, यानी कि दाएं हाथ का नियम दिया, जिसको बोलते हैं हम फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त का नियम, यानी कि दाएं हाथ का नियम। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम लोग समझते हैं कि फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त का नियम क्या है। इस नियम में फ्लेमिंग ने बताया है कि अगर आप लोगों को मालूम करना है कि प्रेरित धारा की दिशा क्या है, यानी कि किधर से किधर धारा प्रवाहित हो रही है, तो आप लोग अपने दाएं हाथ को उठाइए, बिल्कुल उठा लिए। फिर उन्होंने बताया कि दाएं हाथ के तीनों उंगलियों को ऐसे फैलाना है कि वो तीनों एक दूसरे के 90 डिग्री यानी कि लंबवत हो। देखिए ऐसे।
ये दोनों उंगलियां एक दूसरे के 90 डिग्री यानी कि लंबवत है। ये दोनों उंगलियां जो है वो एक दूसरे के 90 डिग्री यानी कि लंबवत है, और ये दोनों जो उंगली है ये भी एक दूसरे के 90 डिग्री यानी कि लंबवत है। ठीक है, तो इस तरह आप लोगों को दाएं हाथ की उंगलियों को फैला लेना है। फिर क्या बताया फ्लेमिंग ने कि अगर आप तर्जनी को चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा में रखेंगे, यानी कि ये है तर्जनी आपका, ये है मध्यमा और ये है आप लोगों का अंगूठा। ठीक है, तो अगर आप तर्जनी को चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में रखते हैं और अंगूठा को गति की दिशा में रखते हैं कि आप किधर गति करा रहे हैं, इसमें आप बाहर की तरफ गति करा रहे हैं ना, तो अंगूठा को गति की दिशा में रखते हैं तो फिर आप लोगों का जो मध्यमा होगा वो प्रेरित धारा की दिशा को बताएगा। ये जो मध्यमा होगा वो ये बताएगा कि धारा किधर से किधर प्रेरित हो रहा है। ठीक है, अब इसी नियम का यूज़ कीजिए और बताइए कि इस तार में किधर से किधर धारा प्रेरित हो रहा है, यूज़ कीजिए। ठीक है, चलिए मैं आप लोगों को बता देती हूँ। ऐसे फैला लिए, तर्जनी को किधर रखना है, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा में। चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं किधर से किधर है, नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ, मतलब इधर से इधर। तो ये है चुम इस ये तर्जनी बताएगा चुंबकीय क्षेत्र रेखा की दिशा। तो ये देखिए इधर रख दिए, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा इधर से इधर है तो इधर रख दिए। ठीक है, फिर क्या बोल रहा है, अंगूठा गति की दिशा को बताएगा। गति किधर करा रहे हैं आप लोग, इस तार को लेकर किधर आप लोग गति करा रहे हैं, तो बाहर की तरफ। तो ये अंगूठा जो है वो गति की दिशा को बताएगा, इनकी बाहर की तरफ। ये हो गया आप लोगों को चुंबकीय क्षेत्र रेखा की दिशा और ये अंगूठा बता दिया आप लोगों का गति की दिशा। तो आप लोगों का जो ये बीच वाली उंगली है, मध्यमा है, ये किधर इशारा कर रही है, ऊपर की ओर। यानी कि इस तार में जो धारा प्रवाहित हो रहा है वो किधर से किधर प्रवाहित हो रहा है, नीचे से ऊपर की ओर। ठीक है, मालूम चल गया ना प्रेरित धारा की दिशा, यानी कि इस तार में धारा नीचे से ऊपर की ओर प्रेरित हुआ। ठीक है, तो ये था आप लोगों के फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त यानी कि दाएं हाथ का नियम। इतना खोज करने के बावजूद भी ना हमारे वैज्ञानिक चुप नहीं बैठे। उन्होंने सबसे पहले तो चुंबक से विद्युत धारा को उत्पन्न कर लिया, प्रेरित धारा को, और उसकी दिशा को भी मालूम कर लिया। किसके हेल्प से, फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त के नियम से। फिर उन्होंने सोचा कि फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त का नियम का यूज़ कहाँ किया जाए, मतलब इसका इस्तेमाल कहाँ किया जाए, और उन्होंने फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम का बहुत ही अच्छे जगह और बहुत ही नायाब चीज़ बनाने में इस्तेमाल कर दिया। उसका नाम है जनरेटर, जिसको बोलते हैं हम लोग विद्युत जनित्र। ठीक है, वही जनरेटर जो आप लोग देखते हैं, कौन नहीं देखा होगा जनरेटर को, सभी लोग देखे होंगे। ठीक है, तो उसी जनरेटर का इन्होंने निर्माण कर दिया। और वो जनरेटर होता है किस नियम पर आधारित होता है, तो वो फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम पर ही आधारित रहता है। ठीक है, ये आप लोगों को कभी नहीं भूलना है। और बात करें जनरेटर की, तो जनरेटर भी दो प्रकार का होता है, एक एसी जनरेटर और दूसरा होता है डीसी जनरेटर। उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे कि जनरेटर क्या होता है, वो कितने टाइप्स के होते हैं। पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।